TATA motors ने भाई अपनी अब तक की सबसे सस्ती और सबसे छोटी EV India में लॉन्च कर दी है, जो कि है अपनी TIAGO EV, जिसकी प्राइस शुरू होती है भाई सिर्फ साढ़े आठ लाख रुपए से। और इतने कम प्राइस में भाई इस गाड़ी में इतनी बढ़िया रेंज मिलती है और इतनी कम इसकी रनिंग कॉस्ट है। उसके अलावा इस गाड़ी में इतने कमाल के फीचर्स मिलते हैं भाई, और उनमें से कुछ फीचर्स तो इसके पेट्रोल वाले मॉडल में भी नहीं मिलते हैं, पर इस वाले EV मॉडल में हमें देखने को मिलते हैं। तो इन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए, ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है अगर आप एक EV लेना चाहते हो तो। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके exterior लुक से। तो फ्रंट साइड में हमें सेम TIAGO petrol जैसे headlight, fog light, LED DRLs देखने को मिलते हैं। सिर्फ इसकी ऊपर वाली ग्रिल क्लोज मिलती है क्योंकि ये एक EV है। उसके बाद यहाँ पर एक ब्लू पट्टी मिलती है। नॉर्मल पेट्रोल वाले टियागो में यहाँ पर हमें क्रोम वाली पट्टी मिलती है, पर यहाँ पर ये EV होने के कारण यहाँ पर हमें इसमें ब्लू कलर की पट्टी देखने को मिलती है। उसके अलावा नीचे की साइड और एक ग्रिल मिलती है जिस पर ट्राई एरो शेप की थीम बनी हुई है। अब बात करते हैं भाई साइड प्रोफाइल की। तो साइड प्रोफाइल में यहाँ पर सबसे पहले हमें 14 इंचेस के व्हील्स मिल जाते हैं। नॉर्मल टियागो में 15 इंचेस के आते हैं, पर यहाँ पर एक साइज रिड्यूस करके 14 इंचेस के मिलेंगे क्योंकि टाटा वालों को इस गाड़ी में ज्यादा रेंज देनी थी। तो अगर वो 15 इंचेस के टायर्स के साथ इसको लॉन्च करते तो शायद वो 15 इंचेस के टायर से इतनी बढ़िया रेंज नहीं कवर कर सकते थे, इसलिए उन्होंने शायद इस गाड़ी में 14 इंचेस के व्हील्स दिए हैं ताकि इसमें बढ़िया रेंज मिले। उसके अलावा यहाँ पर हमें ब्लैक कलर का ORVM देखने को मिलता है जो कि ऑटो फोल्डेबल और इंटरनली एडजस्टेबल जैसे फीचर्स के साथ आता है। गाड़ी में किसी भी प्रकार की रूफ रेल्स नहीं मिलती और नॉर्मल टियागो में जैसे डोर हैंडल्स पे क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिलती है, सेम उसी तरह से भी इस TIAGO EV में हमें वो क्रोम वाली फिनिशिंग देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं भाई इस गाड़ी के रियर प्रोफाइल की। तो रियर प्रोफाइल में भी सेम TIAGO petrol जैसे ही रियर लुक्स मिलते हैं, same tail lights, wiper, defogger सब कुछ यहाँ पर हमें TIAGO petrol जैसा ही देखने को मिलता है। और इस गाड़ी में भी शार्क फिन एंटीना नहीं आता है, हमारा पुराने स्टाइल वाला एंटीना ही टियागो की EV में भी देखने को मिलता है। TIAGO EV में teal blue, Daytona grey, pristine white, midnight plum और ट्रॉपिकल मिस्ट ऐसे टोटल 5 कलर ऑप्शंस हमें देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं भाई TIAGO EV के interior में क्या कुछ फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो मेजर चेंज है, यहाँ पर हमें TIAGO EV में व्हाइट कलर की लेदराइट सीट्स मिल जाती है। वहीं पे इसके TIAGO petrol वाले वेरिएंट में ब्लैक कलर की सीट्स मिलती है जो कि लेदर की नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर हमें TIAGO petrol जैसे ही सेम डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, 7 इंच की इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती है जिसमें हमें एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो का सपोर्ट मिलता है, कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलता है। पर TIAGO EV में push button start stop, cruise control और z connect के कार कनेक्टेड फीचर्स हमें एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं TIAGO EV में compare to Tiago petrol. TIAGO EV के z connect में remote AC on off, temperature setting, remote geo fencing, smart watch connectivity, vehicle health diagnostic, real time charge status dynamic charger locator, driving score और ऐसे टोटल 45 बढ़िया बढ़िया फीचर्स इसके z connect के कार कनेक्टेड फीचर में हमें देखने को मिलते हैं। और खास बात तो ये है कि इसका जो कार कनेक्टेड वाला फीचर हमें इसके base model से ही देखने को मिलता है, यानी कि अगर आप इस गाड़ी का base model भी लोगे तो आपको ये कार कनेक्टेड वाले फीचर्स उसमें देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफी बढ़िया बात करी है टाटा ने यहाँ पर। उसके अलावा हरमन साउंड सिस्टम के 8 स्पीकर्स, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल स्टैंडर्ड यानी कि हर किसी वेरिएंट्स में मिल जाएगा, रेन सेंसिंग वाइपर, ऐसे फीचर्स हमें टियागो के EV वाले मॉडल में मिल जाएंगे। अब बात करते हैं भाई TIAGO EV में मिलने वाले बैटरी पैक्स की। तो इस गाड़ी में हमें दो बैटरी पैक्स देखने को मिलेंगे, एक होगा 19.2 किलोवाट आवर का और एक होगा 24 किलोवाट आवर का। तो अगर आपको सिर्फ सिटी सिटी में गाड़ी चलानी है तो आपके लिए 19.2 किलोवाट आवर वाला बेस्ट रहेगा, और अगर आपको थोड़ी बहुत हाईवे पे भी चलानी है तो आपके लिए 24 वाला भी ऑप्शन यहाँ पर कंपनी ने अवेलेबल कराया है। दोनों ही बैटरी पैक्स IP67 रेटिंग के साथ आते हैं, जो कि डस्ट प्रूफ और वाटर प्रूफ है। और इस गाड़ी में मिलने वाले दोनों ही बैटरी और मोटर पे हमें 8 साल या फिर 1,60,000 किलोमीटर की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। और बात करेंगे इन दोनों बैटरी पैक्स की रेंज की, तो 19.2 किलोवाट आवर वाली बैटरी की MIDC claimed range है 250 किलोमीटर और 24 किलोवाट आवर वाली बैटरी की MIDC claimed range है 315 किलोमीटर। तो यहाँ पर हमें काफी बढ़िया रेंज इन दोनों ही बैटरी से मिल जाती है सिटी और हाईवे में चलाने के लिए। TIAGO EV में भी सेम नेक्सॉन और टिगोर EV जैसा ही टाटा का Ziptron high voltage architecture use किया गया है, जिसमें permanent magnet synchronous electric motor मिलती है, जो कि पावर प्रोड्यूस करती है 74 bhp और 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क यहाँ पर ये मोटर प्रोड्यूस करती है। और वहीं पे जो दूसरी छोटी बैटरी है 19.2 किलोवाट आवर की, वो वाली बैटरी से उसकी मोटर प्रोड्यूस करती है 61 bhp की पावर और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और अगर आप बड़ी वाली बैटरी से 0 टू 60 करेंगे तो TIAGO EV सिर्फ 5.7 सेकंड्स में ही 0 टू 60 की स्पीड अचीव कर लेगी। वहीं पे छोटी वाली बैटरी में इसको 6.2 सेकंड्स का टाइम लगेगा 60 की स्पीड अचीव करने के लिए। अब बात करते हैं भाई TIAGO EV के चार्जिंग टाइम के बारे में। तो TIAGO EV में भाई 50 किलोवाट वाला डीसी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी मदद से हम TIAGO EV को 10% से 80% तक इसको हम सिर्फ 57 मिनट्स में चार्ज कर सकते हैं, यानी कि करीब करीब एक घंटे में हम इसको 80% चार्ज कर सकते हैं। इस गाड़ी में 3.3 किलोवाट का होम चार्जर मिलता है, जिसकी मदद से आप 19.2 किलोवाट आवर वाली बैटरी को 10% से 100% तक सिर्फ 5 घंटों में चार्ज कर सकते हो। वहीं पे 24 किलोवाट आवर वाली बैटरी को 6 घंटे और 20 मिनट में आप चार्ज कर सकते हो नॉर्मल चार्जर से। उसके अलावा इस गाड़ी में हमें और एक 7.2 किलोवाट का एसी फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, जो कि इसकी छोटी वाली बैटरी को सिर्फ 2.5 घंटे में चार्ज कर देता है और बड़ी वाली बैटरी को 3.5 घंटों में। तो ऐसे कुछ हमें TIAGO EV में चार्जिंग ऑप्शंस मिल जाते हैं।
बात करेंगे ड्राइविंग मोड्स की तो TIAGO EV में हमें दो प्रकार के ड्राइविंग मोड्स मिल जाते हैं, एक है सिटी और एक है स्पोर्ट। दोनों ही ड्राइविंग मोड्स में हमें फोर डिफरेंट लेवल के रीजन सेटिंग मिल जाती है, जिसके मदद से आप इस कार में बहुत अच्छी रेंज अचीव कर सकते हो। बात करेंगे सेफ्टी की तो TIAGO petrol वाले मॉडल को फोर स्टार मिल रखे हैं ग्लोबल एनकैप टेस्ट में और TIAGO EV भी वही सेम प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है, सिर्फ इसमें मोटर और बैटरी लगी हुई है। तो TIAGO EV में भी हमें सेम सेफ्टी रेटिंग्स मिलेगी लाइक TIAGO petrol. और बात करेंगे safety features की तो जैसे कि TIAGO petrol में हमें ABS, EBD जैसे बहुत सारे safety features मिल जाते हैं, तो वही सारे सेम safety features हमें टियागो के EV वाले मॉडल में भी कंटिन्यू किए जाएंगे। इस गाड़ी में XC, XT, XZ plus और XZ plus Tech Lux ऐसे टोटल फोर वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, जिनमें से अगर आप इस गाड़ी का base model लेते हो तो यहाँ पर सिर्फ हमें 19.2 किलोवाट आवर वाली ही बैटरी मिलती है। वहीं पे अगर आप इसके XT model पे जाएंगे तो वहां से आपको 19.2 किलोवाट आवर वाली बैटरी के साथ साथ बड़ी वाली बैटरी यानी कि 24 किलोवाट आवर वाली बैटरी भी मिल जाती है। और इस गाड़ी की प्राइस शुरू होती है साढ़े आठ लाख रुपीज एक शोरूम से और top model XZ plus tech Lux की कीमत है 11.79 लाख एक शोरूम। TATA motors के अकॉर्डिंग अगर किसी पेट्रोल कार से हमें 1000 किलोमीटर कवर करने हैं तो साढ़े सात हजार रुपए का पेट्रोल लगेगा, पर वहीं पे अगर TIAGO EV से हम 1000 किलोमीटर कवर करते हैं तो यहाँ पर हमें सिर्फ अठारह सौ रुपए का खर्च आएगा, ऐसा TATA motors का कहना है, जिसके चलते हम छह हजार पाँच सौ रुपए हर महीने के सेव कर सकते हैं। TIAGO EV की ऑफिशियल बुकिंग्स 10 अक्टूबर से चालू होने वाली है, वहीं पे उसके deliveries 2023 के जनवरी महीने से चालू होने वाली है। और इसकी अभी जो ये प्राइसेस है ये सारे इंट्रोडक्टरी प्राइसेस है और ये प्राइसेस सिर्फ पहले 10,000 कस्टमर्स के लिए ही रहेंगी, उसके बाद इसकी प्राइस बढ़ने वाली है। और उन 10,000 में से भी TIAGO EV की 2,000 यूनिट्स TATA motors ने रिजर्व कर रखी है अपने नेक्सॉन EV और टिगोर EV वाले कस्टमर्स के लिए, यानी कि TIAGO EV की 8,000 यूनिट सेल होने के बाद उसकी इंट्रोडक्टरी प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। तो ये थी भाई टाटा की TIAGO EV। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक करिए, वरना आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। और वीडियो देखने के लिए thank you so much.